नमस्कार, KASHISH NEWS में आपका स्वागत है। मैं हूं अनुराग। आज जेडीयू का खुला अधिवेशन हुआ। जी हां, पटना के स्कैम में ये अधिवेशन आयोजित किया गया, जिसमें cm nitish kumar समेत जेडीयू के तमाम बड़े नेताओं ने बहुत सारी बातें कही, सियासी हमले हुए। लेकिन इन हमलों के बीच एक बात जो सबसे प्रमुख तौर पर सामने आई कि सभी नेता ने एक सुर में कहा, जेडीयू के नेताओं ने, कि cm nitish kumar को दिल्ली की गद्दी पर काबिज करना है। 2024 का जो चुनाव होगा उसमें दिल्ली में वो फिर उसके बाद वो लाल किला पर झंडा फहराएंगे। इस तरह की बातें नेताओं ने की। दरअसल उनका साफ कहना था, साफ मैसेज था कि 2024 की तैयारी में जुट जाना है और cm nitish kumar की जो पार्टी है जेडीयू, उसको सबसे पहले तो राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिलवाना है और 2024 में जो विपक्षी एकता को एकजुट करने की कवायद में cm nitish kumar जुटे हुए थे उसे पूरा करना है। और cm nitish kumar जो है विपक्ष को एकजुट कर सकते हैं, उनके अंदर ये क्षमता है और इस पर, इस मिशन पर जो है वो बिल्कुल लगे रहेंगे। और इस दिल्ली मिशन की, जो cm nitish kumar की दिल्ली मिशन की जिम्मेवारी है वो जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह के कंधों पर सौंप दी गई है। यानी ललन सिंह जो है दिल्ली तक का रास्ता बनाएंगे cm nitish kumar के लिए। इसके लिए तमाम दलों से समन्वय स्थापित करना हो, बात करनी हो, cm nitish kumar से मुलाकात करना हो, तो इन तमाम चीज़ों के लिए जो कोऑर्डिनेट करेंगे वो ललन सिंह करेंगे। यानी ललन सिंह भी महत्वपूर्ण भूमिका में होंगे जेडीयू के अंदर। तो ऐसे में पार्टी ने जो मंशा पाल रखी है, दरअसल 2024 में दिल्ली की सत्ता पर नजरें टिकाई हैं विपक्षी एकता के जोर पर, विपक्षी एकता के दम पर कि cm nitish kumar विपक्षी एकता को एकजुट करेंगे, एक करेंगे और उसके बाद दिल्ली पर चढ़ाई करेंगे। तो ऐसे में अब जो जेडीयू के ये सपने हैं उस पर पलटवार किया है, हमला किया है BJP ने। दरअसल ये खुला अधिवेशन जिसमें जो बातें आई उस पर कड़ा हमला बोला BJP ने। जो BJP के प्रवक्ता हैं प्रेम रंजन पटेल, उन्होंने जमकर हमला बोला है। क्या कुछ कह रहे हैं प्रेम रंजन पटेल, ये सुन लीजिए आप।
और दिखा रहे हैं लोग, जदयू के लोग, सपना देखने में कोई हर्ज नहीं है। स्वयं अपने आप सपना देखना ये तो उन्हीं पर निर्भर करता है, लेकिन कोई तो तैयार नहीं है। देश की तमाम पार्टियां जो विपक्ष की पार्टियां हैं, कोई इनको घास देने के लिए तैयार नहीं है। पहले भी विपक्षी पार्टियों की एकता की बात की है, लेकिन सबसे मिले और किसी ने नहीं कहा कि इनके नेतृत्व को हम स्वीकार करते हैं या इनके नेतृत्व में विपक्ष की एकता की बात करेंगे। सोनिया गांधी से मिलने गए थे, लालू को गुहार लगा कर ले गए थे और सोनिया गांधी ने मिले कि नहीं मिले आकर के कहे कि हमारी राष्ट्रीय पार्टी की का चुनाव है, उसके बाद हम बात करेंगे। राष्ट्रीय पार्टी का तो राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव हो गया, खड़गे साहब अध्यक्ष बन गए, लेकिन एक बार भी विपक्ष की एकता पर नहीं बात की है। केजरीवाल से मिले, उन्होंने कुछ भी नहीं कहा कि विपक्ष की एकता पर, दूसरे दूसरे सवालों पर वो बात करते रहे। शरद पवार हो, अखिलेश यादव हो, ममता बनर्जी हो, कोई तो बात नहीं कर रहा है, कोई कुछ नहीं कर रहा है। तो सपना देखने में कोई हर्ज नहीं है। मुझे लगता है कि जो लोग सपना दिखा रहे हैं ऊपर आसमान का, वो नीचे जमीन इनका समाप्त कर रहे हैं।
तो सुन लिया आपने, प्रेम रंजन पटेल का कहना है कि तीसरे मोर्चे मोर्चे का सपना खत्म होने जा रहा है। केसीआर, ममता, केजरीवाल सहित जो अन्य बड़े नेता हैं वो खुद पीएम पद के दावेदार हैं, दावेदारी कर रहे हैं। गुजरात, यूपी, दिल्ली, एमसीडी, कुढ़नी, गोपालगंज में जनता ने इनको आईना दिखा दिया है। तो BJP ने बड़ा हमला बोला jdu पर। वही RJD इनका समर्थन करती दिख रही है। RJD सहयोगी पार्टी है और RJD का कहना है कि BJP मुक्त भारत का जो है आह्वान किया गया है jdu के खुले अधिवेशन में, उसका उन्होंने समर्थन करते हुए कहा कि BJP की कई राज्यों से सत्ता चली गई। जो जेडी RJD के प्रवक्ता हैं मृत्युंजय तिवारी, क्या कुछ कह रहे हैं सुन लीजिए आप।
इसमें कहाँ कोई शक और शंका है। पूरी विपक्षी एकजुटता को लेकर के सब लोग जो bihar में दिखा वो अब देश इंतजार कर रहा है, देश में दिखेगा। तो विपक्षी एकजुटता को लेकर आदरणीय nitish kumar जी ने कई बार कहा है कि BJP विरोधी शक्तियों को एकजुट करेंगे, BJP का अता पता नहीं रहेगा। 2024 में तो वैसे भी जो चुनाव हुए, अभी ठीक है कि गुजरात क्लीन स्वीप किया, लेकिन BJP हिमाचल हार गई, जहां केंद्र की सरकार बैठी है दिल्ली एमसीडी हार गई। उपचुनाव में उत्तर प्रदेश में देखिए किस तरह हार हुई, उड़ीसा में हार हुई। लेकिन एक कुढ़नी की जीत पर इतना खुशफहमी और इतरा रही है BJP, इसका मतलब स्पष्ट संदेश है कि bihar की राजनीति के उलटफेर और bihar की राजनीति का जो केमिस्ट्री और गणित बदला है, इससे BJP आदरणीय मोदी जी भयभीत हैं। आदरणीय nitish kumar जी अगर संकल्प लिए हैं और सब लोगों का संकल्प है कि भाजपा मुक्त भारत बनाना है, संविधान लोकतंत्र को देश को बचाना है, तो इस दिशा में कदम बढ़ चुके हैं। और पटना पर bihar में जो हुआ, bihar ने तो सिर्फ अंगड़ाई ली है, अभी तो 2024 में दिल्ली पर चढ़ाई है। BJP एक जवाब दे दे, एमसीडी BJP कैसे हार गई? सत्ता थी BJP के पास एमसीडी की, अब वहाँ सत्ता निकल गई एमसीडी की, हिमाचल हार गई। अब BJP किस मुंह से कह रही है आदरणीय nitish kumar जी क्या कह रहे हैं? BJP को तो bihar में सबक सिखा दिया, अब 24 में सबक सिखाएंगे, यही संकल्प है। अब BJP कुछ भी कहते रहे उसका कोई मायने मतलब है?
तो सुना आपने, मृत्युंजय तिवारी का कहना है कि BJP की सरकार अब केंद्र से भी जानी तय है, तय है। कई राज्यों में उनकी सत्ता चली गई, दिल्ली चला गया एमसीडी, दिल्ली एमसीडी का जो चुनाव हुआ उसमें उनकी सत्ता चली गई, हिमाचल प्रदेश छीन गया, उड़ीसा, यूपी, कई राज्यों, उड़ीसा और कई राज्यों में जो उपचुनाव हुए उसमें करारी हार हुई। तो ऐसे में अब जो है BJP केवल कुढ़नी के जीत से अति उत्साह में है और ये जल्द ही फीका पड़ जाएगा। तो jdu के खुला अधिवेशन में जहां nitish kumar को केंद्र की सत्ता पर काबिज करने का सपना देखा गया, या यूं कहें कि उस अधिवेशन में वही बातें हुई कि जो cm nitish kumar को दिल्ली की सत्ता पर कैसे ले जाया जाए, इसके लिए jdu अब जो है 2024 तक पूरी रणनीति पर काम करेगी। और BJP ने इस पर हमला बोल दिया और RJD ने सपोर्ट कर दिया। अब आगे आगे देखिए होता है क्या, जो सियासत है। दरअसल बात अक्सर उठ-, उठती रही है कि पीएम पद के योग्य उम्मीदवार हैं nitish kumar, तो शायद इस पीएम पद के योग्य उम्मीदवारी की जो बात jdu करती रही है, शायद उन सपनों को अब उड़ान भरने की, अ, जो कोशिश है, जो कवायद है, वो jdu की तरफ से की जा रही है। हालांकि इन सपनों पर पलीता लगा रही है BJP और RJD भले ही सपोर्ट कर रही है, लेकिन आगे आगे देखना है होता है क्या। बने रहिए kashish news के साथ, तमाम खबरों से आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।